Hello friends, welcome to HSSC Adda. HSSC Adda YouTube channel पर आप सभी साथियों का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। तो प्यारे बच्चों, आज की वीडियो में अभी जो एडवर्टाइजमेंट नंबर चौदह दो हज़ार उन्नीस पेपर हुए हैं प्यारे बच्चों, अगस्त में ही पेपर हुए हैं, जुलाई और अगस्त में इसी महीने जो पेपर हुए हैं, पंद्रह दो हज़ार उन्नीस के जो पेपर हुए हैं उनके ऊपर मैं वीडियो लगभग डाल चुका हूं। जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो जो नए क्वेश्चन देखने को मिले हैं। आज हम चौदह दो हज़ार उन्नीस एडवर्टाइजमेंट की सीरीज़ को शुरू कर रहे हैं। इसमें प्यारे बच्चों आपको कौन-कौन से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो एकदम लेटेस्ट क्वेश्चंस हैं, चाहे वो हरियाणा GK के हों। हरियाणा GK के हर पेपर में एक दो क्वेश्चन नया देखने को मिलता है। एक तो वो क्वेश्चन, कंप्यूटर के क्वेश्चन, साइंस के क्वेश्चन, आपके हिस्ट्री के क्वेश्चन, पॉलिटिकल साइंस के क्वेश्चन, लगभग लगभग कंप्लीट जीके को हम कवर करेंगे, जिसमें आपके जीके से किसी भी टॉपिक से जितने भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारे हम डिस्कस करेंगे। दूसरी बात प्यारे बच्चों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके साथ ही प्यारे बच्चों, HSSC Adda Telegram पर ज़रूर जुड़ें। इस क्लास की Pdf आप क्लास के ख़त्म होते ही HSSC Adda Telegram से डाउनलोड कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी प्यारे बच्चों। और HSSC Adda क्विज, ये अपना टेलीग्राम ग्रुप है प्यारे बच्चों, इसमें जुड़ोगे तो आप क्विज पार्टिसिपेट कर सकते हो HSSC के क्वेश्चंस को लेके। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को करना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है उसके बारे में मैं पूरी डिटेल आप लोगों को यहाँ पर समझाऊंगा, क्योंकि प्यारे बच्चों मैं आप लोगों को पहले ही बताता जाऊंगा कि कौन कौन सा क्वेश्चन जो वो रिपीटेड है। बहुत सारे क्वेश्चन रिपीटेड हैं, इसका मतलब ये है आप किसी भी पेपर की तैयारी कर रहे हो, आपके पेपर में भी ये क्वेश्चन जो वो रिपीटेड हो सकते हैं, बिल्कुल कोई नई बात नहीं है। और HSSC हमेशा क्वेश्चन रिपीट करता है सेम टू सेम। तो प्यारे बच्चों पहला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर छः पढ़ो, कपिल देव का पूरा नाम क्या है? तो प्यारे बच्चों कपिल देव को कौन नहीं जानता। उन्नीस सौ तिरासी में इनकी कप्तानी में भारतीय टीम ने पहली बार क्रिकेट का वर्ल्ड कप जीता था। तो प्यारे बच्चों ये चंडीगढ़ के रहने वाले हैं और इनका जो पूरा नाम है प्यारे बच्चों, पूरा नाम का मतलब है कपिल देव का नाम उनके साथ उनके जो पिता है उसका नाम साथ में मेंशन होगा। तो प्यारे बच्चों कपिल देव शर्मा नहीं है, कपिल देव देवीलाल शेरावत नहीं है प्यारे बच्चों, ठीक है। कपिल देव सिंह भी नहीं है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? D C option, Kapil Dev Ramlal Nikhanj. तो प्यारे बच्चों अभी तक सीधा सीधा यहाँ तक क्वेश्चन आता था, लेकिन पहली बार HSSC ने किसी के बाप का नाम पूछा है इस तरह से किसी खिलाड़ी का। तो प्यारे बच्चों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा आप लोगों के लिए, ज़रूर नोट कर लेना। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो इस बार एक नए तरह के क्वेश्चन भी देखने को मिले हैं। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर जो यूनिट है उनके बारे में पूछा गया है, एक इंच किसके बराबर होता है? तो प्यारे बच्चों एक इंच जो होता है हमारा वो होता है दो दशमलव चौवन सेंटीमीटर के बराबर, नोट कर लेना। और ये सारी यूनिट जो है अपना थोड़ा बहुत इनका बेसिक ज़रूर पढ़ के जाना, क्योंकि हो सकता है पुलिस के पेपर में भी इस तरह का क्वेश्चन देखने को मिल जाए, क्योंकि HSSC का इस मामले में कोई भरोसा नहीं है कि किस तरह का क्वेश्चन वहाँ पर पूछा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 21, ध्यान से देखो।
हाल ही में असम के किस अभ्यारण्य को राष्ट्रीय उद्यान यानी कि नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया है? तो किसको दिया गया प्यारे बच्चों? चार ऑप्शन अपने सामने है, डेहिंग पटकाई, गर्म पानी, बोराइल, उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर रहेगा डेहिंग पटकाई। असम का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो प्यारे बच्चों कंजर्वेशन रिजर्व नेशनल पार्क है वो कौन सा प्यारे बच्चों? काजीरंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर से वही सेम टू सेम आ गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखो भाई, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, हिस्ट्री का क्वेश्चन है। विदेशी यात्री पेस ने हम्पी के किन स्मारकों को विजय का घर कहा है? हम्पी के कौन से ऐसे हम्पी के स्मारक हैं जिनको पेस नाम का एक विदेशी यात्री था, उसने इनको क्या कहा प्यारे बच्चों? विजय का घर। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए प्यारे बच्चों? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए ऑप्शन, महानवमी डिब्बा और दर्शक हाल। तो प्यारे बच्चों उन चीज़ों को, हम्पी कहाँ पर है? विजयनगर साम्राज्य की राजधानी है। और विजयनगर साम्राज्य प्यारे बच्चों ये इसकी जो स्थापना हुई थी वो मोहम्मद बिन तुगलक के समय में हुई थी। हरिहर और बुक्का ने इसकी स्थापना की थी। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हम्पी के खंडर, इनसे क्वेश्चन बनता ही बनता है प्यारे बच्चों। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर क्वेश्चन कंप्यूटर का आया प्यारे बच्चों, इसको इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में देख लेना। तो क्या पूछा गया है यहाँ पर, ध्यान से देखना क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, कौन सा संदर्भ है जो पृष्ठ के तल पर रखा जाना चाहिए? Which is a reference placed at the bottom of the page. तो प्यारे बच्चों चार ऑप्शन है, footnote, end note, header, footer. तो यहाँ पर बच्चे देखते ही क्या करेंगे प्यारे बच्चों, बॉटम बॉटम देखते ही क्या करेंगे, फुटर, और आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चों गलत। इसका जो राइट आंसर रहेगा वो होगा फुट नोट। तो इस तरह के क्वेश्चन प्यारे बच्चों आपको पेपर में कंफ्यूज भी कर सकते हैं और आपके गलत भी हो सकते हैं। सिर्फ सेलेक्टेड क्वेश्चंस ही मैं लेकर आया हूं ताकि आप लोगों के पास जितना टाइम है आप उसी टाइम को यूटिलाइज कर सको और मिनिमम टाइम में आप अपनी अच्छी तैयारी कर सको। एक ये नया क्वेश्चन देखने को मिला है हरियाणा GK का, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, ध्यान से पढ़ो। निम्नलिखित में से कौन सी हरियाणा की दक्षिण पश्चिम सीमा है? तो प्यारे बच्चों बहुत ही टिपिकल टाइप का क्वेश्चन है। चार ऑप्शन है, दिल्ली, शिवालिक, यमुना और घग्गर। तो प्यारे बच्चों शिवालिक और यमुना का तो कोई मैटर है ही नहीं, ठीक है, क्योंकि शिवालिक उत्तर में है, उत्तर पूर्व में भी कह सकते हैं, यमुना पूर्व में है। हालांकि HSSC ने कलर के पेपर के जो आंसर की दी थी, रिवाइज आंसर की में यमुना नदी को दक्षिणी भाग में मान लिया, तो हम कह नहीं सकते, लेकिन जो असल है वो है यमुना नदी जो है वो राज्य के पूर्वी दिशा में बहती है। अब बात आती है प्यारे बच्चों दक्षिण पश्चिमी सीमा। तो प्यारे बच्चों वैसे हमें पता है कि पश्चिम दिशा में क्या है, राजस्थान है। दक्षिण दिशा में क्या है, दक्षिण दिशा में दिल्ली भी है प्यारे बच्चों, और दक्षिण दिशा में क्या है अपना अरावली पर्वत भी है। लेकिन प्यारे बच्चों यहाँ पर उसने न तो दिल्ली को आंसर सही नहीं माना है, क्योंकि उसने फिर पश्चिम की भी बात की है, तो दिल्ली को हम पश्चिम में नहीं कह सकते, तो ये भी गलत हो जाएगा, तो राइट आंसर बन जाएगा। इस तरह से आप ऑप्शन भी एलिमिनेट कर सकते हो। घग्गर हमारा क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, इस सवाल का राइट आंसर, घग्गर नदी जो है हमारी वो दक्षिण पश्चिम सीमा है। ये हमने HSSC के अकॉर्डिंग क्वेश्चन के ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर बन सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगला क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, अच्छा ये साइंस का क्वेश्चन है, ये बहुत ईजी क्वेश्चन है आप लोगों के लिए प्यारे बच्चों। क्वेश्चन नंबर 26, आप इसका आंसर खुद से भी कर सकते हो। सब सर्वाधिक क्रियाशील धातु का नाम बताओ, तो सबसे क्रियाशील इनमें हो जाएगी पोटेशियम, जो वायु के संपर्क में, हवा के संपर्क में आते ही जलने लग जाती है। अगला जो क्वेश्चन है वो है क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 को पढ़ो प्यारे बच्चों ध्यान से। हरियाणा में पंचकुला आईटी पार्क किस वर्ष स्थापित किया गया? अभी तक प्यारे बच्चों कम से कम 4 बार HSSC ने ये सेम क्वेश्चन रिपीट कर दिया है, तो राइट आंसर हो जाएगा 2008 में पंचकुला में आईटी पार्क की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन प्यारे बच्चों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन पेपर में आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। विश्व आर्द्र भूमि दिवस वर्ल्ड वेटलैंड डे 2021 की थीम क्या है प्यारे बच्चों? तो क्या थीम हो जाएगी इसकी? आर्द्र भूमि एवं जल, वेटलैंड एंड वाटर, इसकी जो थीम हो जाएगी। और ये क्वेश्चन प्यारे बच्चों मान के चलो पेपर में आएगा ही आएगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, क्वेश्चन नंबर 39, पंजाब ग्राम पंचायत अधिनियम यानी कि पंजाब ग्राम पंचायत एक्ट पहली बार डैश में पारित हुआ था। तो प्यारे बच्चों ये पूछना चाहता है कि पंजाब ग्राम पंचायत एक्ट जो है वो किस वर्ष लागू हुआ था? तो राइट आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चों ए ऑप्शन उन्नीस सौ बावन में। और उन्नीस सौ चौरानवे से पहले जब 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को हरियाणा पंचायती राज अधिनियम आया, उससे पहले हरियाणा में यही ग्राम पंचायत एक्ट जो है फॉलो होता था। अब अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क का क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, मैं देखना चाहता हूँ आप लोग कितने तैयार हो पेपर के लिए। ये करंट का क्वेश्चन रहेगा, करंट का नहीं प्यारे बच्चों, ये अपना क्वेश्चन रहेगा स्टैटिक जीके का। दक्षिण रेलवे का प्रधान कार्यालय कहाँ स्थित है? चेन्नई में है, मंगलूर में है, सेलम में है, या इनमें से कोई नहीं? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दोगे। जिस बच्चे का आंसर आएगा उसका प्यारे बच्चों मैं नेक्स्ट क्लास में सबसे पहले नाम अनाउंस करूंगा। और प्यारे बच्चों यहाँ पर एक छोटी सी आप लोगों के लिए जानकारी है, HSSC की प्यारे बच्चों 2015 से 2021 मैथ की क्लास मैंने ली हुई है, 12 घंटे की क्लास प्यारे बच्चों। आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो का लिंक मिलेगा, आपको वो लिंक वहाँ से ओपन करके वीडियो देख सकते हो। टाइम स्टैंप मैंने करवा दिया है, उसमें बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी कि सर अलग अलग टॉपिक के अलग अलग टाइम स्टैंप करवा दीजिए ताकि जो टॉपिक हमें पढ़ना हम डायरेक्टली उसको ओपन कर सकें। और प्यारे बच्चों इस क्लास की एक Pdf थी जिसमें आपको साढ़े पाँच सौ प्लस क्वेश्चन जो है वो मिलते हैं विद सॉल्यूशन, और उसकी कॉस्ट होती है प्यारे बच्चों तीस रुपये। अधिक जानकारी लेना चाहते हो तो Pdf के लिए एक स्पेशल वीडियो बनाई है और प्यारे बच्चों वो वीडियो भी आप देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो जितने भी लिंक डिस्क्रिप्शन में सारे इंपॉर्टेंट है, एक बार ओपन करके जरूर देख लेना।
इस नंबर पर प्यारे बच्चों आपको पेमेंट करनी है उनासी अठासी दस चौदह बारह। इस नंबर पर पेमेंट करके इसी नंबर पर अपना स्क्रीनशॉट व्हाट्सएप कर देना प्यारे बच्चों, फ़ोनपे, पेटीएम, गूगल पे जो भी है। तो प्यारे बच्चों आपको Pdf तुरंत प्रभाव से मिलेगी। और प्यारे बच्चों ये Pdf इतनी इंपॉर्टेंट है, अभी रिसेंटली क्या हुआ है, हरियाणा पुलिस का पेपर हुआ है, आप लोगों ने पेपर देखा होगा प्यारे बच्चों। पेपर के अंदर हर एक पेपर में दो शिफ्ट में पेपर हुआ था, दस दस क्वेश्चन मैथ के आए हुए थे प्यारे बच्चों, दस दस के दस दस क्वेश्चन आना प्यारे बच्चों। अगर किसी बच्चे ने सिर्फ ये Pdf भी पढ़ रखी थी ना, तो उसके प्यारे बच्चों दस के दस क्वेश्चन मैं गारंटी देता हूँ इस Pdf से मिलते जुलते क्वेश्चन आए हुए थे, एक भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं था। बिल्कुल सेलेक्टेड क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर पेपर के पूछे हुए। और प्यारे बच्चों एक बीस रुपये में भी Pdf है, सेम क्वेश्चन है, सेम Pdf है, उसमें आपको सिर्फ आंसर की मिलेगी, सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। तो प्यारे बच्चों ये Pdf तो आप कतई ये सोच के खरीद लो कि आप अपने पेपर की तैयारी में चार चांद लगा रहे हो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी आप लोगों की मर्जी है, बहुत मेहनत के साथ बनाई गई है। अगला क्वेश्चन देखो प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 42, निम्नलिखित में से हरियाणा के कौन सा नृत्य रबी की फसल को बोने का संकेत देता है? तो प्यारे बच्चों यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजिंग जो है HSSC ने इसका आंसर जो है आंसर की दे दिया है। देखो आप यहाँ पर देख भी सकते हो, चौदह दो हज़ार उन्नीस कैटेगरी नंबर आठ का पेपर का क्वेश्चन है ये। तो प्यारे बच्चों इसका जो आंसर माना गया है HSSC के द्वारा वो माना गया है लूर नृत्य है। जबकि हम बात करते हैं झूमर और घूमर, ये दोनों पंजाब और हरियाणा के नृत्य हैं। लोहड़ी हरियाणा के अंदर मनाया जाने वाला और पंजाब के अंदर मनाया जाने वाला एक त्यौहार है, जबकि लूर नृत्य होली से संबंधित नृत्य है, ये HSSC ने खुद माना है। लेकिन इस बार थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन दे दिया है, हो सकता है कि क्वेश्चन में थोड़ा बहुत फेरबदल हो, यानी कि वो कहे कि नृत्य रबी की फसल कटने का संकेत देता है, तो प्यारे बच्चों तब भी लूर नृत्य होगा, लेकिन इसने लूर नृत्य को ही आंसर माना है। तो आप ये चीज़ ध्यान रख लेना प्यारे बच्चों कि आपके पेपर में अगर ये क्वेश्चन आ जाता है तो लूर नृत्य ही आंसर करना है, क्योंकि HSSC बिल्कुल सेम टू सेम क्वेश्चन जो वो रिपीट करता है भाई। अगला क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, 1833 में ब्रिटिशों ने डैश में मुख्यालय एक नया, इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूं मैं, एक नया उत्तर पश्चिमी प्रांत बनाया जिसका हरियाणा एक हिस्सा था। तो प्यारे बच्चों कहना ये चाहता है 1833 में ब्रिटिशों ने, अंग्रेजों ने जो मुख्यालय स्थापित किया था उत्तर पश्चिम प्रांत के नाम से, उसको हरियाणा, हरियाणा को उसका हिस्सा बनाया, तो वो कौन सा था? दिल्ली, चंडीगढ़, मेरठ, आगरा। तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पर Agra. Very very important question है प्यारे बच्चों, दूसरी बार रिपीट हुआ है HSSC के पेपर में ये क्वेश्चन, और इसी सीरीज में रिपीट हुआ है। अगला क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 52, साइंस का क्वेश्चन है, केमिस्ट्री से। डैश एक ऊष्मात्सर्जी प्रक्रिया है, यानी कि एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। तो प्यारे बच्चों बिल्कुल आसान क्वेश्चन पूछा गया है। श्वसन यानी कि रेस्पिरेशन जो होता है वो एक्सोथर्मिक होता है, जिसमें हीट निकलती है और उष्मा निकलती है प्यारे बच्चों, एनर्जी निकलती है। इसके अलावा प्रकाश संश्लेषण प्यारे बच्चों, फोटोसिंथेसिस, प्रोटीन का सिंथेसिस यानी कि प्रोटीन का संश्लेषण और उपचय, ये तीनों क्या हो जाएंगे प्यारे बच्चों, ये हो जाएंगे हमारे एंडोथर्मिक यानी कि ऊष्माक्षेपी। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन प्यारे बच्चों, क्वेश्चन नंबर 64, ग्राम सचिव का पेपर उठा के देख लेना प्यारे बच्चों। ग्राम सचिव का जनवरी में पेपर हुए थे, हालांकि पेपर जो है वो कैंसिल हो गए थे लीक होने की वजह से। मैंने भी करवा रखे है यूट्यूब पर कंप्लीट पेपर का सॉल्यूशन। चार शिफ्टों में पेपर हुआ था प्यारे बच्चों, किसी एक शिफ्ट में ये क्वेश्चन डिक्टो आया हुआ है, देख लेना। हरियाणा की प्रत्येक पंचायत समिति द्वारा विभिन्न समितियों की नियुक्ति की जानी चाहिए और प्रत्येक समिति का पदेन सचिव डैश को होना चाहिए। तो किसको होना चाहिए प्यारे बच्चों? राष्ट्रपति नहीं होगा प्यारे बच्चों, आयुक्त नहीं होगा, अध्यक्ष भी नहीं होगा, कौन हो जाएगा? एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, यानी कि प्यारे बच्चों इसको इंग्लिश में बोलेंगे एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और हिंदी में इसको कहेंगे कार्यपालक अधिकारी। बिल्कुल इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों। इसी से जुड़ा हुआ एक और क्वेश्चन आया था कि जो यह समिति बनाई गई है इसमें कितने सदस्य, अधिकतम कितने सदस्य होने चाहिए। तो प्यारे बच्चों ये भी क्वेश्चन पूछा गया था और ये फिर से पूछा गया है, इसमें छः सदस्य होने चाहिए। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ो। ये एक नया क्वेश्चन देखने को मिला है पेपर में। हरियाणा में करनाल का माता प्रकाश कौर कल्याण केंद्र निम्नलिखित में से कौन सी विकलांगताओं का उपचार करता है? तो प्यारे बच्चों यहाँ पर मस्तिष्क यानी कि ब्रेन की विकलांगता, दृष्टि की विजुअल की विकलांगता, वाचन और श्रवण यानी कि बोलने और सुनने की विकलांगता या सिजोफ्रेनिया। तो राइट आंसर हो जाएगा वाचन यानी कि बोलना और सुनने की विकलांगता जो है प्यारे बच्चों उसका नाम क्या है? माता प्रकाश कौर कल्याण केंद्र करनाल में है प्यारे बच्चों। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आता है अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 71, हरियाणा पिछड़ा वर्ग आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? दो बार क्वेश्चन आया प्यारे बच्चों ये पेपर में। हुकम सिंह, रंजन गोगोई, दिनेश त्रिवेदी या गुरनाम सिंह। राइट आंसर हो जाएगा गुरनाम सिंह। स्थापना कब हुई थी? 1990 में। कौन होगा अध्यक्ष? न्यायाधीश गुरनाम सिंह। तो प्यारे बच्चों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर एक और छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप लोगों की डिमांड के ऊपर Complete Maths का कोर्स प्यारे बच्चों, Arithmetic प्लस Advance आप लोगों की ऑन डिमांड है प्यारे बच्चों। ये कोर्स मैंने ऑन डिमांड तैयार किया था, जिसके अंदर प्यारे बच्चों हंड्रेड प्लस क्लासेज अवेलेबल हैं और आने वाले समय में आपको बीस तीस क्लास और ऐड हो जाएंगी। लेकिन वो प्यारे बच्चों वो क्लास होंगी हाई लेवल एग्जाम के लिए, वो जैसे सी जी एल टीयर टू का एग्ज़ाम हो गया उन बच्चों के लिए। आप लोगों के लिए पूरा कोर्स कंप्लीट है। इसमें लगभग तीस के करीब टॉपिक जो है वो मैंने कवर किए हुए हैं। आप लोग चाहो तो प्यारे बच्चों इसके ऊपर मैंने वीडियो बना के डाली हुई है, वो देख सकते हो। तो प्यारे बच्चों इसकी जो कॉस्ट है वो है ओनली तीन सौ उनचास रुपये और इसकी वैलिडिटी है एक साल। एक साल के लिए इस कोर्स की वैलिडिटी रहेगी और फीस होगी ओनली three hundred forty nine rupees. आपको कैसे Purchase करना है प्यारे बच्चों? Purchase करने के लिए आप इस नंबर पर पेमेंट करोगे उनासी अठासी दस चौदह बारह और प्यारे बच्चों डायरेक्टली आपको लिंक प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। जिस ऐप के ऊपर ये कोर्स होगा वो लिंक से अपने आप ओपन हो जाएगा।
और प्यारे बच्चों Pdf आपको मिलेगी, हर एक क्लास की अलग Pdf है, टॉपिक वाइज Pdf है, हर क्लास की, हर एक क्लास की एक Pdf, एक क्लास की एक Pdf, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए। एक एक सेलेक्टेड क्वेश्चन है प्यारे बच्चों। और अभी रिसेंटली मैंने पहले ही कहा था आप लोगों को, NCERT के चक्कर में आप Arithmetic और Advance को मत भूल जाना, और वही हुआ हरियाणा पुलिस के पेपर में प्यारे बच्चों, एक भी क्वेश्चन इस कोर्स से बाहर नहीं था, ये गारंटी है प्यारे बच्चों। कुछ तो क्वेश्चन बिल्कुल डिक्टो हैं, सेम टू सेम क्वेश्चन उठा के वहाँ पर दे रखे हैं। तो प्यारे बच्चों कोर्स को ज़रूर Purchase कर लेना, आप लोगों के लिए फ़ायदे की चीज़ है, बहुत कम टाइम में बहुत अच्छी तैयारी आप इस कोर्स से कर सकते हो। इसके अलावा प्यारे बच्चों Pdf की मैंने जानकारी दे दी थी साढ़े पाँच सौ प्लस क्वेश्चंस की। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्यारे बच्चों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन भी दबाएं। और प्यारे बच्चों आप लोग टेलीग्राम पर जुड़े, इस क्लास की Pdf वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो टेलीग्राम चैनल से। HSSC adda क्विज का पार्ट बने, इसमें प्यारे बच्चों वर्तमान में लगभग एक हज़ार के करीब जो स्टूडेंट है वो जुड़ चुके हैं, और अपने साथियों को भी जोड़ें। इसके अलावा आपकी कोई क्वेरी है, कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो मुझे Instagram पर आप फॉलो कर सकते हैं at the rate H S S C Pradeep Sehrawat H S S C Adda. तो प्यारे बच्चों बाकी के क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।